नमस्कार दोस्तों रोजन और राश्य पल दखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें शाद भी बैल आइकन को प्रेश कर दें तागे दोस्तों आपकी राश्य से जूड़िस से भी जानकारियां सबसे पहले आप तक पहुंच शके और आप उन्हें देखकर अपने जीव दोस्तों बात करते हैं याश्य में गरहों की सिद्धिक यश्य होंगी क्या-क्या योग बनेंगे और इन्हें शबीक आश्य आपकी राश्य पर क्या होगा किन-किन जीव को लेकर याश्य में आपको साउतर नेना होगा और आखिर कौन गर्श्य कारीयाब के लिए बागी चले होंगे दोस्तों याश्य में आपका लव लाइफ श्वास्त करियर और धन की सिद्धिक यश्य रहेंगी साथे दोस्तों वीडियो के मत में आप श्यवी के लिए बहुत अच्छी बिचात देगा है उसने आप ज़रू देखेगा आपको काफी अच्छा लेगा तो दोस्तों दिन रहों के बात करें अर्थात अशूब समय की दोस्तों ध्यान रहें आप यह में कोई भी शूब्ठ पून कारें को भूल से भी ना करें तो दोस्तों यहां सब्सक्राइब जिसके इन्सान याथ दिल में उतर जाएंगे जाता है या दिल से ही उतर जाता है उपयक्छा और उदाश्री ब्रतने से घनिष्टा घट जाती है पीपल के पत्तों जीसा मत बनिये जो वक्त आने पर सुक कर गिर जाता है बनना है तो मेहंदी के पत्तों जीसा बनिये जो फिसकर भी दुसरों के जिंदगी में रंग भर द देता है तुनिया विरोध करें तो डरों मत क्योंकि जिस पेड़ पर फल लगते हैं दुनिया उसी पर ही पत्तर मारती है कोई भी वेक्ति तुम्हारे पास तीन कारणों से आता है पहला भाव दूसरा भाव और तिसरा पर भाव यदी भाव से आया है तो उसे प्रेम दो और यदी अभाव से आया है तो उसे मदद करो और यदी प्रभाव से आया है तो प्रशन हो जाओ की प्रमात्मा ने तुम्हें इतनी छमता दी है नदी में गिरने से कभी भी किसी की मौत नहीं होती मौत तो तब होती है जब उसे तेरना नहीं आता ठीक उसी तरह परस्तितिया कभी हमारे लिए समस्या नहीं बनती समस्या तो तब बनती है जब में प्रस्तितियों से निपढ़ना नहीं आथा तो चली'S सबात करते हैं आज की राज्शीफल की देनी राज्शीफल दोस्तों किसी भी काम को करने से पहले उस बारे में घहरी जनकार जरूले आपको बदा दें कि इसे बहुत अच्छे नदीति आपको आशिल होंगे घर में शुधार और नभी करण की योजनाएं बनेगी बच्चों को कोई उपलब्दी मिलने से उनका आत्मिश्वास बढ़ेगा तथा अपने फ्यूचर के प्रती और अधिक द्यान देने का मन करेगा इसको प्राण दोस्ते यह श्मिकर आपकी सावधानी को लेकर बात करें तो दोस्तों अपने अनमशे खर्चों को सिमीत रखें क्योंकि यह श्मय जो है अचाना कि कोई बड़ा खर्च आपके शामने आशकता है प् आपको बता दें कि पुराणी बातों को छोड़कर नए जीवन की तरफ देख पाना आपके लिए शंबह हो सकता है योग थेरेपिट्स की मदद से भानुतों के जो है उल्जन कम होगी आपको बता दें कि मित्र द्वारा मिला शयोग आपका आत्मिश्वाज भी असमय बढ बता दें कि दोस्तों रश्मनात्मक तथा रोची पूर्ण कारी में भी कुछ अपना शमय वतित करें इससे दोस्तों आपको खुशी मिलेगी मांसरी ग्रूप से भी रिलेक्स महसूल करेंगे यह शमय कुछ चुनोतियां भी आपके शामने आने वाली है प्रन्तु आप यूजनाएं तो बहुत आएंगी या पिर बहुत यूजनाएं होंगी इस बात को लेकर आप असमंजस में रहेंगे विरुद्यों की इगतिद्यों को भी यसमें नदरन्दाज ना करें यह आपके लिए आवेश्य होंगे और इसको प्रांदोस्तों यह में परिवार से समय लोगों के लिए महत्पूर्ण रहेगी यह जो समय है आपके लिए आपके इकचाश सकती परवल होने के कारण कटिन कामों को भी अशानिश्याब कर पाएंगे करीबी लोगों के शाथ तोड़ा समय वर्दाव रखने की आपको आपको आफशकता होंगी तो इन पर जोड़ की खरेदारी शमदी कारी भी हो सकते हैं तथा कारी 104 रुप से संपन भी हो सकते हैं इनसे दोस्तों आपका आत्मिश्वास भी यह बढ़ने वाले हैं व्यर्द की गतिदों में अपना शमय नश्क ना करें यह शमय चल रहे उचित शमय का भरपूर सद्विप्यों करने का श सब्सक्राइब करने का अप प्रियाश करें अपको बने हुए कर्च को मिढाने की आपकी कोशिच पर बढ़ रही हैं फिर यह खर्चों पर नेंतर लाने की आपको आवश्यक्त आहोंगी घर से समद्रें नए खर्चे अचानक स्युत्पन हो शकते हैं फिर भी दोस्तों पै दोस्ते यह शमय आपके लिए जर्म होंगे दोस्तों आपको बदा दें कि किसी समाजी स्विश संथा से जुड़ने तथा उसमें अपना शयोग देने में यह अधित्तर शमय व्यतित होगा अगर घर पर वर्तन करने की सोच रहे हैं तो दोस्तों उसके लिए योजनाब बनान हैं तो इस बात का ध्यान दखें शाथी दोस्तों भाईयों के शाथ ही कोई मनुठाव की इस्तिती भी उत्पन हो सकती है समयदारी तता शांती पुर्ण तरिके काम लेने का प्रयाश करें इसे दोस्तों आप प्रस्तितियों को ठीक कर पाएंगे द्यार्थी अपनी पढ़ाई पर और धिध्यान दे यह आपके लिए बैतर होंगे और और यह समय फिलाल आपके काम अशानी से हो रहे हैं आपको बदा दें कि आपके आज पास शकार्तम पहले अपने काम को पूरा करना आपको यह में शिखना होगा और अगर आपकी केरेट को लेकर बात करें अर्थात आपके वयशाय की तो दोस्तों वयपार्श मंदी गतिद्यों का और अधिक परचार परशाच करना जरूरी है प्रवावशारी नए शंपर्ग भी बनेंगे य लोगों के शाथ मेल बढ़ाएं दूसरों यह में यह आपकी केरेट के लिए यह में पहतर शामित होंगी और प्रांदों से यह में वह साइक अस्तल फर फायदे की सतियां बन रही है फायदे की अप्रिक्षा मेहनत भी आपको ज्यादा करनी पड़ेगी आपको बतादे कि दोस्तों कोई खाष शबलता को यह में आपको नहीं मिलेगी परन्तु आपके भष्ष शमंदी वजनाएं शकार्त मग रहेंगी और भष्ष में आपको अच्छी शबलता भी प्राप्त होगी आई और वह का शमानवा यह में बना रहेगा नोकरी की तरक्ष शमंदी कोई संबब हो सकता है किसी के साथ भी मिलकर कोई प्रोजेक्ट करना आपके रिशमें फायदे मसाबद होगा तो इन पर आप ध्यान देख सकते हैं और इसको प्रांदों से यह में आपके केरेट के लिए जिसमयोंगे दोस्तों आपको बता दे कि काल चत्र में शभी काम अच्छ सब्सक्राइब को प्राक्ति पता दें नोकरी पैशा व्यक्ति भी ध्यान रखें कि किसी परकार की राजनीती में आप भंशकते हैं तो सतर करें और इसके प्रांदों से उम्मिद करने के बजाए अपने शभाव में बदलाव लाना आपके लिए जरू होगा दोस्तों यह म आपके लव लाइप के लिए जिवन के लिए दोस्तों आपको बदा दें यह अध्यादिक वैस्ता के बावजुद भी घर परिवार पर अधिक ध्यान नहीं दे पाएंगे प्रंतु जिवन शाथी और परिवार श्रदस्यों का स्योग आपके उपर बना रहेगा जिसे दोस समय है आपके लिए च्छनिक ही रहेगी माहौल में फिर से सुधार भी आएगा तो दोस्तों चिंता ना करें और इसको प्रांदोस्तों यह श्रमी आपके लव लाइप लिए प्लिए आपको बता दें कि दोस्तों पती पतनी आपसी सयोग दोबारा घर तथा वायशाय संब च्छिवत बिबारी समदी पुराने रोग दोबारा उठ सकते हैं इस दूसरी यह श्रमी बिलकुल ना बरते और वहत दिनसे चरिया रखें यह आपके स्वास के लिए इसमें बहतर साबित होंगे और इसको प्रांदोस्तों यह श्रमी आपके श्रमी आपके स्वास के विए होंगे आपको बता दें नचला जुखाम्त की समस्षा भी आपको परिशान कर सकती है दोस्तों यह में लाप्रोहाई बिल्कुल ना पड़ते हैं और अपना उचित इलाज लें यह आपके श्वास के लिए बैतर होंगे तो इन सभी चीज़ों पर ध्यान दें वश्कुप्रा